यहाँ पर दो linear transformation S और टी दे रखी है। एस आपके डिफाइन है आर थ्री से आर आर फोर पर, और जो आपकी टी linear transformation है वो आर फोर से आर थ्री पर डिफाइंड है। और इस तरह से डिफाइंड है कि टी कंपोजिशन एस आपकी एक आइडेंटिटी मैप है, आइडेंटिटी मैप ऑफ आर थ्री। अब यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि जो <clears throat> आइडेंटिटी मैप है वो वन वन एंड ऑन टू होती है, तो आपका एस वन वन होगा और टी जो linear transformation है वो ऑन टू होगी। अगर एस आपका वन वन है, अगर एस आपका वन वन है तो यहाँ पर nullity क्या होगी, ज़ीरो, यानी कि जो rank है वो कितनी होगी, थ्री। दूसरे केस में अगर टी आपका ऑन टू है, टी अगर आपका ऑन टू है तो rank कितनी होगी, थ्री, और nullity rank होगी थ्री और nullity होगी आपकी वन। rank थ्री होने का मीनिंग है कि कोडोमेन की डायमेंशन के इक्वल हो जाएगा। अब हम बात करते हैं S composition T, S composition T के बारे में। एस कंपोजिशन टी कहाँ से कहाँ तक जाएगी, तो टी जो हमारी transformation थी वो आर फोर से आर थ्री तक, आर थ्री पर जा रही थी, और जो एस थी वो आर थ्री से आर फोर पर जा रही है। तो एस कंपोजिशन टी जो है वो आर फोर से आर फोर पर जाएगी। अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि कंपोजिशन क्या वन वन और ऑन टू हो सकती है या नहीं हो सकती है। अगर हम एस की बात करते हैं, कंपोजिशन की बात करते हैं, एस, एस आपकी ऑन टू नहीं हो सकती है, एस आपका ऑन टू नहीं हो सकता है क्योंकि जो उसका डोमेन की डायमेंशन है वो लेस है कोडोमेन से, उस केस में कभी भी आपका ऑन टू नहीं हो सकता है। और टी आपकी क्या वन वन हो सकती है, चेक करते हैं, टी आपकी वन वन नहीं हो सकती है क्योंकि इस केस के लिए क्या होना चाहिए, डोमेन की जो डायमेंशन है वो लेस होनी चाहिए कोडोमेन से। इस केस में आपका <clears throat> वन वन पॉसिबल है। तो अगर एस कंपोजिशन टी की बात करें, क्योंकि टी कंपोजिशन एस जो था वो आइडेंटिटी था, तो एस कंपोजिशन टी अगर आइडेंटिटी है, अगर आइडेंटिटी हो जाए, sorry, S composition T neither one one nor onto, option D यहाँ पर करेक्ट होगा क्योंकि एस कंपोजिशन टी को One one and onto होने के लिए एस कंपोजिशन टी को one one and onto होने के लिए एस को ऑन टू होना पड़ेगा जो कि पॉसिबल नहीं है, और टी को वन वन होना पड़ेगा। तो S composition T neither one one nor onto, option D is correct.